बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Aslam alaikum स्टूडेंट्स। सो आज हम डिस्कस करेंगे drug dosage calculation for intravenous drip rate. पिछले लेक्चर्स में हमने drug dosage calculation की थी टेबलेट्स के लिए, सिरप के लिए और वेट के लिए। सो आज हम डिस्कस करेंगे drug dosage calculation for intravenous drip rates. So lecture को स्टार्ट करते हैं। Calculation of intravenous drip rate. अब हमें इंट्रावीनियस Drip Rate क्यों कैलकुलेट करना पड़ता है, हमें इसकी क्यों ज़रूरत पड़ती है? Because for example हमें डॉक्टर ने क्या ऑर्डर किया है कि फॉर एग्जांपल एक हंड्रेड यानी सॉरी एक थाउजेंड की ड्रिप है हमारे पास जो कि हमें इन्फ्यूज़ करनी है वन आवर में। अब हम कितने ड्रॉप्स जो है वो सेट करेंगे तो वो जो एक हंड्रेड सॉरी एक थाउजेंड की ड्रिप है वो एक घंटे में पूरी इन्फ्यूज़ हो जाए। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, सिंपली Calculation करते हैं जिसको हम इंट्रावीनियस Drip Rate Calculation बोलते हैं। इसके लिए भी हमारे पास एक फार्मूला है जो कि हम यूज़ करके सिंपली फ्लो रेट को फाइंड आउट करेंगे। So in this type of calculation, अब इन Calculation में हमें जो गिवन है वो क्या है, हमारे पास वॉल्यूम होगा, उसके बाद हमें टाइम पीरियड होगा क्योंकि उस टाइम पीरियड में हम वो हमें जो ड्रिप है वो पूरी करनी है, एंड ड्रॉप फैक्टर। ठीक है, अब ड्रॉप फैक्टर क्या है वो भी मैं आपको बताती हूँ कि अब हमारे पास वॉल्यूम होगा, ठीक है, उस वॉल्यूम को इन्फ्यूज़ होने के लिए हमारे पास टाइम पीरियड होगा और उस टाइम पीरियड में हम कितने ड्रॉप्स को सेट करेंगे कि वो पूरा वॉल्यूम उस टाइम पीरियड में इन्फ्यूज़ हो जाए। So the required IV flow, flow rate in drop per minute is calculated. अब हम इनमें क्या कैलकुलेट करेंगे, सिंपली आईवी का flow rate in drips, drops per minute हम कैलकुलेट करेंगे। अब यहाँ पर नोट दिया गया है, वो नोट ये है कि अगर आपके पास जो आंसर आ रहा है आईवी फ्लो रेट का ड्रॉप्स में, अगर वो पॉइंट्स में है या फिर डेसिमल में आपका आंसर आ रहा है तो वह आप वो जो आपके पास आंसर आया है वो सेम ही ड्रॉप्स के लिए नहीं सेट कर सकते हैं। उसके लिए आपको क्या करना होगा, आपने उसको राउंड ऑफ करना होगा और राउंड ऑफ करके बा-, करने के बाद अगर आपके पास जो आंसर आ रहा है तो आपने वो ही सेट करना होगा। ठीक है, सो फार्मूला है हमारे पास volume divided by time in minutes. अब वॉल्यूम हमारे पास मिलीलीटर में है और टाइम जो है वो हमारे पास मिनट्स में है, उसको हम मल्टीप्लाई करेंगे ड्रॉप फैक्टर से, ठीक है, जिसको जो इक्वल होगा हमारे फ्लो रेट से। सो अब ये ड्रॉप फैक्टर क्या है? The drop factor refers to the number of drop in 1 millilitre. Drop factor हम उसको कहते हैं कि एक मिलीलीटर में कितने ड्रॉप्स, अ, कितने नंबर ऑफ ड्रॉप्स जो है वो प्रेजेंट है, ठीक है।
अब अगर हम किसी भी ड्रिप का ड्रॉप फैक्टर कैलकुलेट करने बैठ जाएं तो वो हमारे, हमें, हमारे लिए डिफ़िकल्ट हो जाएगा। तो जो ड्रॉप फैक्टर है डिफरेंट ड्रिप्स का वो उनके ऊपर प्रिंटेड होता है। यहाँ पर लिखा है the drop factor is typically printed on the IV tubing package. जो भी हमारे पास आईवी या इन्फ्यूजन सेट्स होते हैं उनके ऊपर जो ड्रॉप फैक्टर है उनका वो मेंशन किया होता है, ठीक है। अगर हमें, हमारे पास कोई एग्जाम्पल भी होगा तो हमें जो ड्रॉप फैक्टर है वो गिवन होगा। To calculate the flow rate in drops per minute, अगर हम फ्लो रेट को कैलकुलेट करें, करेंगे ड्रॉप्स पर मिनट, ठीक है, तो उसके लिए हमें हमारे प्या-, पास का, क्या होना चाहिए, टोटल वॉल्यूम होना चाहिए of the solution and desired time for infusion, ठीक है। सो सिंपल सा फार्मूला है ड्रॉप, अ, फ्लो रेट का। So flow rate is equal to total volume in millilitre divided by time in minutes and multiply by drop factor, ठीक है। सो अब हम इसका एग्जाम्पल देखते हैं। एग्जाम्पल है हमारे पास calculate the IV flow rate for 250 ml of 0.5% dextrose to be administered over 180 minutes. अब हमें IV flow rate calculate करना है किसके लिए, 250 मिलीलीटर की, अ, 0.5% डेक्सट्रोज की एक ड्रिप है जो कि हमें कंप्लीट करनी है 180 मिनट्स में, और उसके लिए जो हमारे पास ड्रॉप फैक्टर है वो कितना है, 30, ठीक है, 30 G T T S पर एम एल। अब हमें कितना ड्रॉप फैक्टर सेट करना होगा जिसकी वजह से या जिसके हिसाब से जो 250 एम एल की ड्रिप है वो 180 मिनट्स में पूरी इन्फ्यूज़ हो जाएगी। तो इसको कैलकुलेट करने के लिए हम अपना सेम हमने जो पिछले, अ, सॉरी पीछे फार्मूला पढ़ा फ्लो रेट का, वो ही हम यहाँ पर यूज़ करके अपना drop factor IV flow rate calculate करेंगे। सो स्टेप 1 में हम अपनी जो भी गिवन डेटा है उनको पुटअप करेंगे। सो वॉल्यूम हमारे पास गिवन है 250 एम एल और टाइम हमारे पास है 180 मिनट्स। अब यहाँ पर आपने यूनिट्स को, यूनिट्स के ऊपर ज्ञ-, ध्यान करना है, ठीक है। यूनिट्स जो है वो हमारे पास वॉल्यूम हम, हमारे पास मिलीलीटर में है जो कि हमारे फार्मूला में भी मिलीलीटर में ही है, और, अ, जो टाइम है वो भी हमारे पास मिनट्स में है। तो स्टेप 2 में बोल रहा है use the formula to calculate IV flow rate. Step 2 में हम अपना फार्मूला यूज़ करके फ्लो रेट को कैलकुलेट कर रहे हैं। No unit conversion are required. अब यहाँ पर हमें जो, अ, यूनिट की कन्वर्जन, कन्वर्जन है वो नहीं करनी, because हमारे पास जो वॉल्यूम है वो मिलीलीटर में है और टाइम जो है वो मिनट्स में है, तो यहाँ पर किसी भी किस्म की कन्वर्जन नहीं होगी। सो वॉल्यूम हमने रखा है 250 एम एल रेड कलर वाला, ठीक है, और डिवाइड किया है उसको 180 मिनट से और मल्टीप्लाई किया है उसको 30 ड्रॉप फैक्टर से। तो हमारे पास आंसर आया है फो-, अ, 41.66 G T T S पर मिनट।
अब आपने एक बात रिमेंबर यानी याद रखनी है कि अगर आपके पास जो आंसर आ रहा है वो पॉइंट्स में आ रहा है या डेसिमल्स में आ रहा है तो वो आपने सेट नहीं करना, उसको आपने राउंड ऑफ करके जो आपके पास बेस्ट आंसर आ रहा है वो ही आपने ड्रॉप फैक्टर को सेट करना है, ठीक है। Therefore the IV flow rate is 42 GTTS per minute. अब हम क्या करेंगे, एक मिनट में 42 ड्रॉप फैक्टर को सेट करेंगे तो क्या होगी, 250 एम एल की जो ड्रिप है वो 180 मिनट्स में पूरी हो जाएगी। सो सिंपल सा फार्मूला है, ठीक है, और बहुत इजी है, इसमें कोई टेंशन वाली बात नहीं है। आपने सिर्फ फार्मूला को याद करना है और सम बेसिक जो इक्विवेलेंट्स हमने फर्स्ट लेक्चर में डिस्कस किए थे वो याद करने हैं, जो कि बहुत इजी करेंगे, आपको हेल्प करेंगे ड्रग dosage calculation के लिए। अब हम इसका सेकंड एग्जांपल देखते हैं, जिसके बाद हम वीडियो को एंड करेंगे। So the second example is the infusion set is adjusted for a drop factor of 15 GTTS per ML। अब ये जो सेकंड एग्जांपल है ये थोड़ा इन्होंने घुमा फिरा के दिया है। अब इसमें ये बोल रहा है कि 1500 एम एल की आईवी सेलाइन है जो कि ऑर्डर की गई है, अ, 12 घंटों में इन्फ्यूज़ हो जाए और उसका जो ड्रॉप फैक्टर है वो कितना है, 15 है, ठीक है। सो सबसे पहले हम स्टेप 1 में जैसे कि हम अपनी गिवेंस को डिटरमाइन करते हैं, तो वॉल्यूम हमारे पास 1500 एम एल है और टाइम हमारे पास 12 आवर है और जो ड्रॉप फैक्टर है वो हमारे पास है 15, ठीक है। अब यहाँ पर एक बात और गौर करने की है, वो ये है कि जो टाइम है वो हमारे पास मिनट्स में नहीं बल्कि आवर्स में दिया गया है, लेकिन हमें जो पता, हमें जो पता है कि हमारे पास जो हमारा फार्मूला है उसमें जो टाइम है वो मिनट्स में है, तो यहाँ पर क्या करना होगा, हमें आवर्स को कन्वर्ट करना होगा मिनट्स में। सो स्टेप 2 में हम 12 आवर को कन्वर्ट करेंगे मिनट्स में। सो आवर्स को मिनट में कन्वर्ट करने के लिए हम उसको मिनट 60 मिनट्स से मल्टीप्लाई करेंगे। सो 12 आवर्स को मल्टीप्लाई करेंगे सिक्स, अ, 60 मिनट से, यहाँ पर आवर आवर से कैंसिल हो, कैंसिल हो जाएगा। 12 को मल्टीप्लाई 60 करने से हमारे पास आंसर आएगा 720 मिनट्स, ठीक है। स्टेप 3 में हम अपना वही सेम फार्मूला यूज़ करके कैलकुलेट करेंगे आईवी का फ्लो रेट। सो वॉल्यूम की जगह पर हमने फिफ्टीन, अ, 1500 एम एल रखा और टाइम की जगह पर हमने 720 मिनट्स रखा और ड्रॉप फैक्टर हमें दिया गया है 15, ठीक है। तो डिवाइड करके इनको मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास आंसर आएगा 31.25 GTTS पर मिनट। अब यहाँ पर एम एल एम एल से कैंसिल आउट हो गया तो हमारे पास जो यूनिट बचेगा वो होगा GTTS पर मिनट। अब यहाँ पर ये फिर से वही बात आ गई, आ गई जो हमारे पास आंसर आया है वो फिर से डेसिमल में आया है, तो हमें ये डेसिमल वाला आंसर ही सेट नहीं करना ड्रॉप फैक्टर के लिए, हमें इसको राउंड ऑफ करके ही सेट करना है। सो हमने राउंड ऑफ करने के लिए क्या किया, जो पॉइंट के बाद नंबर है वो 5 से कम है, तो हमें पता है कि जो नंबर 5 से कम होता है तो उसको हम क्या करते हैं, कैंसिल आउट कर देते हैं। सो हमारे पास जो आंसर आएगा वो आएगा 31 GTTS per minute. So the flow rate is 31, uh, GTTS per minute.
अब वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।